हलो एवरिवन आज देखिए हम कहां पर आए हुए हैं यह है पंडेत रामप्रसाद बेसमेल आटो नॉमस स्टेट मेटकल कॉलेज साजहापुर यह पढ़ता है कांट रोट आजिशपूर उत्तर प्रदेश तो यह देखिए गेट है कॉलेज का यह है सरकारी स्कूल प्राइमरी और यह जो है सिटी से थोड़ा सा हटकर बना हुआ है बढ़िया खेतों के बीच में है यह में गेट हुआ इसका अब हम थोड़ा अंदर आए है तो यहाँ पर हमने देख रहे हैं यहाँ पर एक बूर्ड लगा हुआ है जो इंडिकीट करता है कि हमको कहां जाना है वह जिसे हम आराम से पहुंच सके अपने गंतव तक तो यह बोर्ड है और यह यहाँ पर बिल्डिंग है इसकी स्थापना जो है इस कॉलेज की 2019 में हुई है अभी नया कॉलेज है आटो नामा से स्टेट मेटकल कॉलेज सा जहां पर यह हम आपको बाहर से ही दिखा रहे हैं पूरी किस तरह से यह बना हुआ है यहाँ पर हम कुछ जरूरी काम से आए हैं अभी हम आपको दिखाते हैं कि हम क्या काम के लिए आए हैं यह देखिए लिक्चरर भवन है और लिक्चरर भवन पर ही यह देखिए एक बैनर लगा हुआ है जिसमें लिखा है वेलकम नीट यूजी काउंसलिंग आटो नामस स्टेट मेटकल कॉले साजहापुर यूपी तो आज हम अपने बेटे की नीट की काउंसलिंग के लिए यूजी नीट काउंसलिंग के लिए ये इसका फ्रेंट है बहुत अच्छी बिल्डिंग बनी है चारो तरफ ये कालेज जो है ये पंडित रामप्रसाद विस्मिल जी के नाम से ही बना है जिनका जन्म साजहापुर के मुरली धर तिवारी जी के यहां हुआ था भारत की गुलामी की बेडिया काटने के लिए अनेक वीरों और रडधीरों ने अपने जीवन को बलदान किया हस्ते हस्ते फासी के पंडे पर जूल गए और या तो जेलो पर सड़ते रहे पंडे रामप्रसाद विस्मिल जी भी उन्ही में से एक थे पंडे राम प्रसाद बिस्मिल जी का जन्म साजहापुर में ही हुआ था कहते हैं कि जब राम प्रसाद बिस्मिल जी को फासी की सजा सुनाई जा रही थी तो उनसे अंतिम इच्छ पूछी गई तो उन्होंने दारते हुए कहा कि अंग्रेजी सामराज का नाश हो यही मेरी अंतिम अभिलाशा है और वे हसते हुए स्वेम रसी गले में डाल विदा हो गए एक छोटी सी जानकारी थी जो हमने आपके साथ शेयर की अगर कोई गलती हो गई हो तो स्वारी कहते हैं इसके लिए यह देखे बहुत ज्यादा उची उची बिल्डिंगें हैं बहुत अच्छी दिख रही थी एकदम वाइट हाउस की जैसी यहां साफ सफाई भी हमने देखा बहुत अच्छी थी मैनेजमेंट भी अच्छा है जितना हमने समझा आज की वीडियो आपको कैसी लग रही है आप कमेंट करके जरूर बताईएगा तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ तम तक के लिए अपना ख्याल रखिए टाटा बाई बाई